Ram Mandir के प्राण प्रतिष्ठा की तारीख बाईस जनवरी जैसे जैसे करीब आती जा रही है, वैसे वैसे मामले में सियासत और जोर पकड़ती जा रही है। जहां कांग्रेस ने बीजेपी का इवेंट बताते हुए निमंत्रण को ठुकरा दिया, तो वहीं अखिलेश पहले से कह रहे थे कि जब भगवान बुलाएंगे तभी जाएंगे। लेकिन मामले में अब सपा के मुखिया ने भी शंकराचार्य का राग अलापा है और Ram Mandir के उद्घाटन में कथित तौर पर चारों शंकराचार्यों के न जाने के मुद्दे पर टिप्पणी की है। अखिलेश यादव ने कहा, अगर चारों शंकराचार्य रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जा रहे हैं तो जैसे विपक्ष के नेताओं पर बीजेपी जो आरोप लगा रही है, वैसे शायद अब शंकराचार्यों पर भी सनातनी न होने का आरोप लगा सकती है।
अगर देश के चारों शंकराचार्य, हम उनको सम्मान की दृष्टि से देखते हैं, वो हमारे धर्म के अगुवा हैं, उन्हीं से बहुत सारी परंपराओं, बहुत सारे धर्म की जानकारी हमें मिलती है। और अगर चारों शंकराचार्य मना कर रहे हैं किसी बात को लेकर के, तो भारतीय जनता पार्टी क्या आरोप लगाएगी उन पे कि वो सनातनी नहीं है?
मनीष मुंडी हटावा, वो तरफ कर ला, वो तरफ बस।
जो आरोप विपक्ष के नेताओं पे लगा रहे हैं, इनका बस चले तो हमारे जो पूजनीय सम्मानित जो शंकराचार्य जी हैं उन पे भी आरोप लगा सकते हैं।
आप कब जा रहे हैं Ram Mandir? आप कब जा रहे हैं? आप कब जाएंगे Ram Mandir?
जब जब भगवान बुलाएंगे, जब श्री राम भगवान बुलाएंगे।
इसके साथ ही अखिलेश यादव ने एक बार फिर से अपनी वही बात दोहराई कि जब भगवान बुलाएंगे तभी Ram Mandir जाएंगे। आगे अखिलेश यादव ने कहा कि बीजेपी बस राजनीतिक लाभ लेने में लगी रहती है, ये लोग बस इवेंट के बहाने हर चीज को भुनाने का काम करते हैं।
पॉलिटिकल उससे क्या लाभ मिल जाए, क्योंकि आय दोगुनी बता नहीं सकते, नौजवानों को नौकरी दी नहीं, चरम सीमा पर महंगाई पहुंचा दी, चरम सीमा पर भ्रष्टाचार बढ़ा दिया, उनके पास जवाब क्या है? इसीलिए इवेंट के बहाने हर चीज को वो भुलाना चाहते हैं।
इस दौरान अखिलेश यादव ने अपने बयान में कहा कि बीजेपी बांट के ही राज करती है, बीजेपी ने अंग्रेजों से सीखा है और अब बीजेपी यही कर रही है। तभी तो बड़ा सवाल ये है कि क्या बनारस क्योटो बन गया, क्या मां गंगा साफ हो गई?
बीजेपी बांट के ही राज करती है। बीजेपी ने अंग्रेजों से सीखा है बांटो और राज करो, तो वो तो बांट के राज कर रहे हैं, अंग्रेजों से सीखा है, इसी तरह हमको बांट देते हैं कभी किसी नाम पर। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है, क्या बनारस क्योटो बन गया? क्या माँ गंगा साफ हो गई? जिस काम को समाजवादियों ने वरुणा को साफ करने का फैसला लिया, क्या वरुणा साफ हो गई?
एक दिवसीय दौरे पर वाराणसी पहुंचे अखिलेश यादव ने इस तरह से एक के बाद एक बीजेपी पर जमकर हमला बोला। लेकिन अब अखिलेश के शंकराचार्य वाले बयान पर बीजेपी की क्या प्रतिक्रिया आती है, इस पर सबकी नजरें टिकी है। बता दें कि अभी हाल में शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती ने चारों शंकराचार्य के प्राण प्रतिष्ठा में शामिल नहीं होने की बात कही थी, जिस पर अखिलेश यादव खेल गए हैं।